हमारी ये वीडियो पिसली वीडियो की कंटिन्यूशन में है हमारी लास्ट वीडियो में हम लोग देख रहे थे कि कंसाइनर की बुक्स में जर्नल एंट्रीज किस तरह से पास की जाती हैं और हमने यहां से कुछ इंफॉर्मेशन को रीड किया था और तीन यहां पर चार्ट इंट्रीज हमने पास की थी इसके बाद आगे हम लोग चलते हैं यहां पर तो यहां पर जो हम लोग कर रहे थे वो था हम लोग कमिशन की कल्कुलेशन तो कमिशन जो के कंसाइनी को दिया जाएगा कंसाइनर देगा इसलिए के कंसाइनर की चीज़ें कंसाइनी बेच रहा है तो consigner consignee को 6% commission देगा अब यह commission किस पर calculate किया जाएगा जो amount जो sales हुई है जो consignee ने की है वो sales है 1,4,000 तो इस पर यह commission हम लोग calculate करेंगे तो यहाँ पर हमने लिखा है working notes यानि जो भी हमारी details है calculations है उसको हम लोग यहाँ करेंगे और calculate करके इसकी हम journal entry पास करेंगे तो हम लोग यहाँ पर लिखते हैं rupees 1,4,000 इसका अगर हम लोग calculate करना चाहें कि 6% क्या होता है तो हम लोग इसके लिए 6 को multiply करेंगे और divide करेंगे इसको 100 से तो अगर हम लोग 6 से multiply करें और divide करें 100 से तो यह हमारे पास commission आ जाएगा तो यह commission के amount हमारे पास आती है रुपीज 6,240 रुपे तो यह 6,240 रुपे commission आ गया अब इसकी हमने journal entry किस तरह से पास करनी है यह हम देखते है commission consigner के लिए क्या है consigner को commission देना पड़ रहा है तो यह इसके लिए खर्चा है और यहां पर हम लोग क्या करेंगे consignment के वज़द से commission का खर्चा हुआ है तो हम consignment account को debit कर देंगे consignment account को debit करेंगे और हम लोग यहां पर credit किसे करेंगे commission किस को देना है commission Mr. Ali को देना है तो Mr. Ahmed के लिए Mr. Ali जो है वो liability है और यहां पर हमने Ali account को credit कर दिया क्योंके liability में increase को credit किया जाता है और जो commission की amount है वो है 6,240 तो यहां पर हमने commission की amount लिखती 6,240 अब यह जो हमने entry pass की है इसकी हमने explanation भी लिख दी यानि being commission on sales at 6% of sales यानि जो sales हुई थी उसका 6% commission जो है वो expense आया है Mr. Ahmed के लिए यानि consigner के लिए इसको हमने record कर लिया इसके entry हमने कर लिए commission की इसके इलावा जो हमाई पस given है plus the expenses incurred by him यानि consigner ने consignee को एक commission देना है इसके इलावा अगर कोई expenses consignee ने खुद किये है sale करने के लिए तो वो expenses के जो amount है वो भी consigner ने consignee को pay करनी है तो यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर है railway freight and carriage तो यह जो सामान को रखने का या सामान को एक जगा से दूसरी जगा railway के थूप पहुंचाने का खर्च जो है consignee ने पे किया है एक यह खर्च एक go down rent and insurance अब जिस godam में रखा गया है सामान उस godam का insurance और godam में रखने का जो खर्च है वो है 2500 तो अगर हम लोग यहाँ पर calculate करें जो consignee ने expense किया है और वो है rupees 12,500 और इसमें हम लोग जमा करते हैं वो जो के godam का खर्च है वो है 2500 तो यह जमा करके हमारे पास आता है rupees 15,000 तो consignee को एक commission दिया जाएगा 6,000, 240 और दूसरा जो consignee ने खर्च किया है इस consignment के वज़द से वो amount consignee को दी जाएगी तो इसकी हम लोग 12,500 और 25,000 मिला कर 15,000 इसकी हम एक ही entry pass कर लेंगे commission भी consignee का expense था और जो amount expenses consignee ने पे की हैं वो भी consignee के लिए expense है इसके लिए भी हमने वो ही entry pass की यानि consignment account के विज़ से खर्चा हुआ है तो consignment account को debit और alie account को यह amount हमने alie को pay करनी है तो alie हमारी liability है यानि consigner की liability है तो उनको credit कर दिया और लिख दिया being expenses incurred by consignee यानि consignee ने यह expenses की है amount है 15,000 तो बिल्कुल commission की तरह हमने इसके भी entry pass कर दी इसके बाद हमारे पास है alie remits a bank overdraft bank draft for the balance amount यानि consignee के पास इस वक सारी amount है क्योंके sale consignee ने की है at the end आखर में consignee amount balance उसके पास रह गया है उसका जो है वो ड्राफ बैंक ड्राफ ओ consigner को भेज देगा अब balance amount रह जाने का क्या मतलब है कितनी amount बाकी रह गई है जो अपने खर्चे हैं वो निकाल कर बाकी amount consigner को भेजेगा तो इससे भी पहले हमने देखना है कि consignment पर हमारा profit आया है या loss आया है तो वो हम लोग किस तरह से calculate करेंगे यसे हमने start में बात की थी अगर consignment को debit किया जा रहा है इसका मतलब है consignment की विज़से जो जो खर्चा हमारा होता है जब खर्चा होता है तो उसको consignment को debit करते हैं और consignment की विज़से जब हमारे पास amount आती है income होती है तो उसको हम consignment को credit कर देते हैं तो profit या loss calculate करने के लिए हम consignment देखेंगे कितनी दफ़ा debit हो रही है और किस amount से debit हो रही है तो जो पहला है पहली entry में consignment हमारी debit हो रही है 50,000 से फिर consignment debit हो रही है 300 से फिर consignment debit हो रही है 6,240 से फिर consignment debit हो रही है 15,000 से तो यहां अगर हम लोग वही expenses जो अभी हमने देखें इनका अगर हम लोग टोटल कर लें तो ये हमारे पास आता है 71,540 यानि जो consignment के वज़ा से खर्चे हुए हैं 71,540 इसमें commission शामिल है जो consigning को दिया गया है और जो खर्चे खुद consigner ने किये जो खर्चे consigning ने किये और जो cost है जो चीजने भेजी गई हैं उनकी cost वो मिला कर ये खर्चे आ गए अब ये consignment जो की थी ये sale कितने पर हुई थी ये हुई थी एक लाग चार हजार पर तो हम profit या loss किस तरहां से calculate कर सकते हैं जितने पर ये चीजने sale हुई थी एक लाग चार हजार में से अगर हम लोग ये खर्चे जो भी किये गए हैं इनको less करें तो ये हमारे पास यहां पर amount आ जाएगी 32,460 तो ये जो 32,460 हमारे पास आया है ये हमारे पास profit कहलाएगा जो के consignment पर हुआ है अब जो भी consignment जिसको भी की जाएगी हर consignment का separate account बिनाया जाता है और हर consignment के लिए separate profit या loss लिखा जाता है तो अब ये जो हमने profit calculate कर लिया है इसकी अब हम लोग journal entry पास करेंगे तो यहां पर हम लोग आते हैं journal entries पर तो हम लोग अब इसकी क्या entry पास करेंगे हमारा जो profit है जब हमारा profit हो कुछ हमलोग उसको क्या करते हैं हम उसे credit करते हैं और यह profit किसके वजद से हुआ है यह profit consignment के वजद से हुआ है तो हमने कर दिया अब यह कितना प्रॉफित हुआ है 32,460 तो हम लोग यहां पर इसको लिख देंगे 32,460 इसके बाद हम क्या एंट्री करेंगे इसके बाद यहां पर जो में गिवन है अली रेमिट्स अब बैंक ड्रॉफ्ट फोर दे बैलन्स अमाउंट तो बैलन्स अमाउंट हम रिलेट करेंगे टोटल अमाउंट आई कितनी है मिस्टर अली के पास वो है जो सेल्स के थूँ अमाउंट आई है वो है एक लाग चार हजार इतनी अमाउंट आई है तो इस अमाउंट में से जितनी भी अमाउंट मिस्टर अली से रिलेट करती है वो उपने पास रखेंगे बाकी amount को Mr. Ahmed को भेज देंगे तो कितनी amount उनसे relate करती है यह हम minus कर देते हैं यहां bracket लगाते हैं और वो तमाम amount लिखते हैं जो के Mr. Ali की है सबसे पहले वो amount जो के हां given है 10,000 जो Ali ने advance पे कर दिया था एहमद को तो यह 10,000 किसके हैं यह 10,000 जो एडवांस और पे किया था वो इसमें से काट लेंगे 10,000 और फिर उसके बाद जो कमिशन बनता है Mr. Ali का वो है 6,000 और कितना था 240 तो 6,000 तो फोर्टी कमिशन वो अपने पास रखेंगे इसके इलावा जो खर्चा Mr. Ali यानि कंसाइनी ने खुद किया था वो था 12,500 प्लस 2,500 तो यह मिला कर 15,000 खर्चा उन्होंने खुद किया था तो यह 15,000 खर्चा यानि जितने भी Mr. Ali कंसाइनी के खर्चे हैं वो तमाम खर्चे वो सेल की अमाउंट में से माइनस करेंगे और यह माइनस करने के बाद बैलनेस अमाउंट जो आती है वो है 72,000 760 तो 72,000 और 760 अमाउंट जो है वो Mr. Ali Mr. Ahmed को बेंक के थूँ भेज देंगे तो इसकी भी अब हम जर्नल एंट्री पास करते हैं कि हम CONSIGNOR के बुक्स में जर्नल एंट्री पास कर रहे हैं तो हम देखेंगे जो फाइनल ड्राफट आता है CONSIGNOR के पास उसके लिए क्या होगा CONSIGNOR बैंक के थूँ आया है तो CONSIGNOR के बैंक अकाउंट में अमाउंट आएगी जो के consignee Mr. Ali भेज रहे हैं तो कितनी amount है 72,760 तो 72,760 से हमने bank account debit कर दिया और Ali account को हमने इस amount से credit कर दिया क्योंकि पहले Ali amount को हमने क्योंकि Ali से हमने amount वसूल करनी थी तो Ali जो है वो हमारे debtor की हैसियत रखते थे जब हमने consignment की थी Ali account debit consignment account credit तो अब हम क्या करेंगे अब ये हमारे debtor नहीं रहे क्योंकि इन से जो भी amount आनी थी वो हम वसूल कर चुके हैं balance की सूरत में यानि अपने खर्शें निकाल कर बाकी amount उन्हें हमें दे दी तो अब हम उन्हें credit कर देंगे ये जो हमारे पास details given थी in details को देखकर हमने consignor की books में journal entries पास कर ली अब जो आखरी journal entry पास की जाती है वो ये की जाती है उसे हम closing entry कहते हैं goods की जो cost होती है वो उसको debit कर दिया जाता है goods की cost debit करके trading account में से close कर दिया जाता है इसका मतलब है जब इसके बाद trading account बनाया जाएगा तो ये 50,000 जितनी amount की goods थी ये trading account के debit side पर हम goods की cost लिखेंगे और यहाँ पर हमने लिख भी दिया being goods sent on consignment account transfer to trading account ये जो goods हमने भेजी है consignment की basis पर इसका expense trading account को debit side पर लिखा जाएगा तो इस video में हमने ये सीखा किस तरह से consignor की books में journal entries consignments related details की पास की जाती हैं